साइला से सुराना में करीव दो साल पहले विक्रम सिंग पुलिस रगस्तिंग जाती राजपूत के साथ मारपीट करने के समद में परार चल रहे वांचित आरोपी गोपाराम और फुक गोपाल पारमारको साइला पुलिस ने कारिवाही करते हुए मंगलबार को गरफतार किया शाहला थाना अदिकारी रामेश्वर लाल ने बताये कि स्पाइला थाना शेत्र के सुराना गाउँ में सिरोई निवसी गोपाल राम और फुग गोपाल परमार पृत्र भुवा राम जाती मेगवाले वेकरम सिंग पृत्र रंग सिंग के साथ मारप़िट जिसका मामला साइला थानी में दर्ज है जिसके बाद वहें दो साल से फरार चल रहा था रहीवार की रात सुराना में घटना को मडर बता पोश्ट की थी वायर रहीवार की रात को सुराना में सेगरेट लेने जा रहा पारसा राम पोत्र पदमा राम मेगवाल रोड पार करते समय ट्रक की चपेट में आ गया था जिसमें उसकी मौत हो गई है जिसके बाद बोपाल ने सुराना में हुए हादसे को मडर बतागर सोशल मेडिया पर अफ़वा फैलाई थी जिसके बाद साहिला पुलिस ने दो साल से फरार आरोपी को ग्रफतार कर लिया है कारेवाही टीम थाना दिकार रामेशर लाल भाटी, S.I. नरेंडर, कॉंस्टिवल प्रकास, बुरकड, जगदीश चोधरी, कपिलवा, मनेश रहिद, साहिला से समवताता परताप चोधरी की रिपोर्ट